सभी बच्चों को शुभ प्रभात। आ, हमने पिछले हमारे वर्ग में देखा, हमारे पिछले वीडियो में हमने देखा कि वर्णमाला हमने सीखी, तो उसमें हमने स्वर और व्यंजन सीखे थे और संयुक्ताक्षर भी सीखा था। तो आज हम स्वरों के भेद सीखेंगे, ठीक है। स्वरों के भेद क्या है, कैसे होते हैं, उसके बारे में हम आज जानकारी लेंगे। तो सबसे प्रथम आप वीडियो को ठीक से देखिए, ध्यान से देखिएगा। अगर कुछ बात आपको ना समझ में आए तो मुझसे संपर्क करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम स्वर। <clears throat> स्वर तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं स्वर? तीन प्रकार के होते हैं। और तीन प्रकार के स्वर होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। आप आपने प्लुत सुना नहीं होगा, उसका उच्चार हमारे हिंदी में उपयोग बहुत कम होता है या फिर नहीं होता। तो ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत, ये तीन स्वरों के प्रकार हैं। <clears throat> तो सबसे पहले हम ह्रस्व स्वरों के बारे में जानकारी लेते हैं कि ह्रस्व स्वर क्या है, उसकी जानकारी क्या है, उसके बारे में उसकी व्याख्या कुछ है क्या, इसके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ह्रस्व स्वर जो होता है, उस जब हम ह्रस्व स्वरों का उच्चारण करते हैं तो उसका उच्चारण बहुत कम प्रमाण में होता है, बहुत ही मतलब उसका प्रमाण होता है लेकिन कम होता है। दीर्घ के मामले में ह्रस्व बहुत ही कम उच्चार उच्चारण उसका किया जाता है। तो ऐसे हमारे उदाहरण के तौर पर हम अ, ई, उ, रू, जिसे हम हिंदी में री कहा जाता है उसे री, ये कम, ये ह्रस्व स्वर है, है ना। तो देखिए यहाँ पर दिया है कि जिन स्वरों के उच्चारण में बहुत कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर चार माने जाते हैं। देखिए कितने स्वर हैं? ह्रस्व स्वर चार हैं, अ, ई, उ और री, ठीक है। तो ये चार ह्रस्व स्वर हैं। इन्हें मूल स्वर भी कहते हैं, इन्हें मूल स्वर भी कहा जाता है। हिंदी में री का उच्चारण, रू का उच्चारण री के रूप में किया जाता है। उच्चारण के अनुसार री को स्वर नहीं माना जाता, माना जा सकता, किंतु अन्य स्वरों की तरह मात्रा के आधार पर इसे स्वरों में सम्मिलित किया जाता है। देखिए हिंदी में रू को री कहा जाता है। सबसे प्रथम ये बात की रू को री कहा जाता है। हम मराठी में ऋषि कहते हैं और हिंदी में ऋषि कहा जाता है, ठीक है। तो उच्चारण री के रूप में किया जाता है। उच्चारण के अनुसार री को स्वर नहीं माना जा सकता, है ना, कि इसका र है ना, और र व्यंजन है हमारे यहाँ पे। ई स्वर है, लेकिन र व्यंजन है, ये री हो गया है। तो इस री को तो स्वर माना नहीं जा सकता, किंतु किंतु माना नहीं जा सकता, लेकिन किंतु अन्य स्वरों की तरह ये मात्रा के रूप में आता है। और ये जो है यह अन्य स्वरों की तरह मात्रा में आ, मात्रा के आधार पर स्वरों में सम्मिलित किया जा सकता है, इसलिए इसे स्वर कहा जाता है। तो री को अन्य स्वरों की मात्रा के रूप में यह हमें हम इसका उपयोग कर सकते हैं, उसका इसे स्वरों में सम्मिलित किया जा सकता है। तो अभी आपको ये समझ में आया होगा कि ह्रस्व स्वर चार माने जाते हैं, अ, ई, उ और ऋ। जिसका उच्चारण कम होता है वह ह्रस्व स्वर होता है, ह्रस्व स्वर होता है। तो अभी आगे चलिए, हम आगे देखते हैं दीर्घ स्वर। अभी दीर्घ स्वर वो होता है जो ह्रस्व स्वर से ज्यादा उस, ज्यादा उसका उच्चारण होता है। दीर्घ उसके नाम में ही दीर्घता है, तो दीर्घ यानी ज्यादा। तो जब किसी स्वर या व्यंजन का, जब किसी स्वर का उच्चारण दीर्घ रूप में होता है, उसका ज़्यादा उसका उच्चारण किया जाता है, तो वह दीर्घ स्वर बन जाता है। जैसे कि जब ये ह्रस्व स्वर अ है, अ ह्रस्व है, तो आ, अ, आ, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, है ना। तो ये ये ह्रस्व और दीर्घ में आपको फर्क समझ में आ सकता है। जब आप अगर स्वरों को स्वरों का पठन करेंगे और ध्यान से करेंगे, अ, अ, ये जल्दी से खत्म हो जाता है। अ, आ, उसका थोड़े से वो लेंदी हो जाता है थोड़ा सा, मतलब उसका जो उच्चारण है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। अ, आ, ई, ई, तो यही तो मतलब फर्क है कि ह्रस्व और दीर्घता का, ठीक है। तो चलिए दीर्घ स्वरों के बारे में जानकारी लेते हैं। इनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से दुगुना समय लगता है। ह्रस्व स्वर जो है <clears throat> उससे दुगना समय लगता है दीर्घ स्वर को। ह्रस्व स्वर से दीर्घ स्वर में दुगना समय लग जाता है। जैसे कि आ, अ, आ, तो दीर्घ स्वर सात हैं। दीर्घ स्वर कितने हैं? सात हैं। वो कौन सा ही देखते हैं हम, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ और औ। ये देखिए, ये सात स्वर दीर्घ है, दीर्घ है। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ और औ। यह उच्चार इस इन स्वरों का उच्चारण करते समय हमें थोड़ा सा अधिक समय लगता है ह्रस्व स्वरों के बदले में हमें दीर्घ स्वर, इसलिए इसे दीर्घ स्वर कहा जाता है। जिस ज, ज, जिस स्वरों का उच्चारण करते समय हमारे सांस ज्यादा लगती है, दीर्घ स्वर, उसे दीर्घ स्वर कहा जाता है।
प्लुत, अभी देखिए प्लुत स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में मूल स्वर से तिगुना समय लगता है। मूल स्वर कौन सा है? सोचिए कि अ है, अ, आ, ये दो मूल है, ये तो अ तो मूल है, दीर्घ, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। प्लुत स्वरों में तिगुना समय लगता है। जैसे दीर्घ में दुगना लगता था तो प्लुत में तिगुना, तो प्लुत स्वर में तिगुना समय लगता है। और ऐसे जैसे कि ओम, ओम, ये बहुत होता है, अ, आ, ओम, तो ये ओम का उच्चारण करते समय बहुत समय लगता है। इसलिए देखिए हम आगे पढ़ते हैं जरा यहाँ पे, जिन स्वरों के उच्चारण में मूल स्वर से तिगुना समय लगता है उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं। देखिए जि, जिन स्वरों का उच्चारण करते समय तिगुना समय लगता है उसे प्लुत स्वर कहा जाता है। जैसे कि ओम, हिंदी में प्लुत स्वर का प्रयोग नहीं मिलता, हिंदी में प्लुत स्वर का उपयोग नहीं मिलता, वह हमारे ज़्यादातर हिंदी में उसका उपयोग नहीं होता है, ऐसा कहा जा रहा है यहाँ पे। तो ये स्वरों के तीन प्रकार थे, ठीक है। अभी यहाँ पर नीचे स्वरों की मात्राएं दी गई हैं, स्वर तो वो हम आगे देखेंगे कभी, ठीक है। तो अभी आ, ये तो यहाँ तक ठीक है। मैं आज आपको एक प्रश्न पत्रिका भी भेज रहा हूँ इसके साथ में, जिस पर आ, हमारे पहले वीडियो और इस वीडियो में इसके आधार पर कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, उसके आपको उत्तर देने हैं और वो मुझे पर्सनली भेजना है, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा ये वीडियो और पिछला वीडियो भी ध्यान से सुनिएगा और प्रश्नों के उत्तर ठीक से दीजिएगा, ठीक है। बाय।